Hello everyone, my name is Chandan Singh Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ एक छोटे से advanced structure के बारे में जिसका नाम है J-E-E-R, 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 फिर उसके साथ आपको at का इस्तमाल करना है क्या होता है यह situation देखते है Guys, J-E-R at का मतलब होता है हसी उडाना, चुटकी लेना, मजाक उडाना कई बार ऐसा होता है कि किसी ने अच्छा perform नहीं किया या किसी का behavior कैसा है हम एक हसी उडाने लगते, मजाक उडाने लगते कई बार कहते हैं कि वो चुटकी ले रहा है उसके बारे में हम कुछ ऐसा word बोलते हैं तो कहने का मतलब है कि To say rude and insulting things to someone कोई rude बात कहना, कोई insult करने वाली बात कहना जिससे कि उसका मजाक सा उड़ जाए वहाँ पर आप इस्तमाल करेंगे J-E-R at का यह आपका situation, अगर structure की बात करते हैं subject उठाईए, जो भी helping verb है जैसा tense है वैसा उठाईए उसके बाद यह jeered at लगाईए past है तो jeered at हो जाएगा present continuous है तो jeering होगा present indefinite है तो he, she, similar किसा jeered हो जाएगा, ऐसे कीजिए उसके बाद जिसका आप मजाक उड़ आ रहे हैं उसका जिकर कीजिए जैसे me, him, her, you इस तरीके से, किसी का नाम ले सकते हैं तो sentences देखते हैं guys यहाँ है when my friend failed the exam जब मेरा दोस्त exam में fail हो गया his relatives उसके जो रिष्टेदार है started jeering at him यानि कि उसके relatives उसका मजाक उड़ाने लगे उस पर हसने लगे समझ रहे, चुटकी लेने लगे, हाँ हाँ तो fail, पास होने वाला थोड़ी था तो fail होने वाला, कैसे भी वो बात करे it means कि वो एक तरीके से मजाक उड़ा रहे थे, वहाँ पर आप jeer का इस्तिमाल करेंगे, एक और sentence देखिए या लिखा है कि don't jeer at your for teachers, यानि कि अपने अध्यापकों का मजाक मत उड़ाओ, कई बार होता है कि उनके absency में लोग बात करने लगते हैं कि हमारे टीचर ऐसे हैं, कुछ कॉमेंट करते हैं तो jeer at का मतलब है कि say rude and insulting thing उनके बारे में कुछ भी insulting thing insulting thing बोलो it means you are jeering at आप मजाक उड़ारे उस वक्ती का देखिए some of my relatives jeer at me मेरे कुछ रिष्टेदार मेरा मजाक उड़ाते हैं it means मेरे बारे में कही तरह की बाते करते होंगे insulting words बोलते होंगे तो किसी भी तरीके से चुटकी लेते होंगे किसी मेरे failure पर किसी चीज पर तो मजाक उड़ाना jeer at यह है कि when I spoke an incorrect English sentence जब मैंने एक गलत अंग्रेजी का हुआ कि बोला my friends मेरे जो दोस्त लोग हैं started jeering at me मेरा मजाक उड़ाने लगे तो jeer at I hope कि jeer at आपके बिल्कुल समझ में आया होगा आप इसे spoken English में भी इस्तमाल कर सकते हैं written English में भी इस्तमाल कर सकते हैं यह अच्छा है guys तो आज के लिए बस इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में till then take care keep practicing and have fun अगर आप चाहें तो इसका एक screenshot ले सकते हैं friends Thank you guys कर सकते हैं कर दो आपके लिए बस्तमाल कर सकते हैं